तो बच्चों आज है 13 अक्टूबर और आज हम पढ़ेंगे अपने most important questions of current affairs. Current affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने से पहले हम क्या देखते हैं? हम देखते हैं एक उल्लेख। उल्लेख में देखते हैं do it now some time later becomes never. देखिए सीधा सीधा मैं आपको बता दूं कि अगर आप अभी कर लेते हैं जो अपने काम को तो बढ़िया रहता है, वरना तो अगर आप उसको टालते हैं कि बाद में करेंगे बाद में करेंगे तो ज़्यादातर क्या होता है कि वो बाद में कभी आता ही नहीं है। तो इसलिए बोला गया है इसमें some time later becomes never. हम बोलते हैं बाद में और वो बाद कभी नहीं आता। इसी के साथ हम चलेंगे अपने फर्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन नहीं होगा, ये होगा answer of question of yesterday. हमारा क्वेश्चन था When is International Day of Girl Child observed every year? यानी कि हर साल अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो हम कब मनाते हैं? 11 अक्टूबर को मनाते हैं। क्या मनाते हैं? International day of girl child. तो चलिए चलते हैं अपने करंट अफेयर के फर्स्ट क्वेश्चन पे। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है Ava Murto became prime minister of dash for a day. यानी कि अवामुर्टो एक दिन के लिए डैश की प्रधानमंत्री बनी। तो कहाँ की बनी है? फिनलैंड की बनी है। बच्चों सात तारीख को, सात अक्टूबर 2020 को एक दिन के लिए अवामुर्टो फिनलैंड की प्राइम मिनिस्टर बनी है। क्यों बनी है? जेंडर इक्वालिटी शो करने के लिए। क्योंकि क्या आ रहा था? इंटरनेशनल गर्ल्स डे आ रहा था, जो कब मनाते हैं? अभी मैंने बताया आपको 11 अक्टूबर को मनाते हैं। तो इसी के साथ चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। हमारा सेकंड क्वेश्चन है which government approved tree transplant policy, यानी कि किस सरकार ने वृक्ष प्रत्यारोपण नीति को मंजूरी दी? तो किसने दी है? दिल्ली गवर्नमेंट ने दी है। दिल्ली के सीएम कौन है? अरविंद केजरीवाल जी हैं, आपको याद रखना है। तो चलिए चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो हमारा है third question. Dash has become the first Har Ghar Jal state in the country, यानी कि कौन सा राज्य देश का पहला हर घर जल राज्य बन गया है? तो कौन सा राज्य है? गोवा। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी। और गोवा के चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रमोद सावंत जी हैं। और गोवा के राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। तो चलिए चलते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन पे। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है Andhra Pradesh chief minister launches dash scheme, यानी कि आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने डैश योजना शुरू की। तो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है, पहले तो ये बताइए मुझे, कौन है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी हैं। उन्होंने एक स्कीम लॉन्च की है, उस स्कीम का नाम है जगन्नाथ विद्या कनुका। जगन्नाथ विद्या कनुका, इसमें 650 करोड़ स्पेंड करने वाली है गवर्नमेंट, और इसमें बयालीस लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ बाईस किट दी जाएंगी टू the government schools. अब जान लेते हैं आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन हैं। कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन जी हैं, आपको याद रखना है। इसी के साथ चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, Who became the brand ambassador of Indian brand Transform, यानी कि भारतीय ब्रांड ट्रांसफॉर्म के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो पहले तो मैं बता दूं आपको, जो ट्रांसफॉर्म है ये एक बैडमिंटन बनाने वाली कंपनी है, जिन्होंने अपने ब्रांड एम्बेसडर किनको बनाया है? जो बैडमिंटन में पदक जीते हैं। कौन जीते हैं? वो जीते थे चेतन आनंद जी। तो चेतन आनंद को ट्रांसफॉर्म ने अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है, बनाया है। तो आपको याद रखना है, एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है, ट्रांसफॉर्म एक बैडमिंटन बनाने वाली को कंपनी है, वो किस देश से है? तो इंडियन ब्रांड है, आपको पता होना चाहिए, इंडियन कंपनी ट्रांसफॉर्म। तो चलिए चलते हैं हमारे सिक्स्थ क्वेश्चन पे। हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन है, dash won the Eiffel Grand Prix 2020, यानी कि डैश आईफिल ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीता। तो किसने जीता है? लुइस हैमिल्टन ने आईफिल ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीता है। किस देश से हैं? ग्रेट ब्रिटेन यानी कि यूनाइटेड किंगडम से हैं। और किसकी तरफ से खेलते हैं? तो जो इनकी टीम है वो मर्सिडीज़ है। तो आपको याद रखना है। तो चलिए चलते हैं हमारे सेवन्थ क्वेश्चन पे। हमारा सेवन्थ क्वेश्चन है, Which among the following institute has developed antimicrobial food wrapping material, यानी कि निम्नलिखित संस्थानों में से किसने रोगाणुरोधी खाद्य आवरण सामग्री विकसित की है?
तो आईआईटी मद्रास ने की है। क्या डेवलप किया है? Anti microbial food wrapping material. तो चलिए चलते हैं हमारे एट्थ क्वेश्चन पे। हमारा एट्थ क्वेश्चन है, Who won the men's title in French Open 2020? यानी कि फ्रेंच ओपन 2020 में पुरुषों का एकल खिताब किसने जीता? तो किसने जीता है फ्रेंच ओपन 2020? ये जीता है राफेल नडाल ने। और इटालियन मेंस टाइटल किसने जीता था? नोवाक जोकोविच ने। लेकिन इन्होंने, किसने? राफेल नडाल ने नोवाक पे भी बाजी मार ली है। अब ये 13 फ्रेंच ओपन 2020 में जीते हैं, आपको याद रखना है। अब चलते हैं हमारे क्वेश्चन ऑफ डे पे, जिसका आपको कमेंट में आंसर लिखना है। Paul R Milgrom and Robert B Wilson have won the Nobel Prize 2020 in which category? यानी कि पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन ने किस श्रेणी में नोबेल पुरस्कार 2020 जीता है? तो इसका आंसर आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। इसका आंसर मैं कल बताऊंगा। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।